Hello everyone, this side Jatin Rajpal, welcome to this Talash batch. आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। सो, आज हम लोग फर्स्ट क्लास इकोनॉमिक्स की करने जा रहे हैं। सो, मैं इस वीक के अंदर आप लोगों का पूरा माइक्रो इकोनॉमिक्स का जो CUET का syllabus है वो ख़त्म कराऊंगा। मैं बिल्कुल भी कोई एक्स्ट्रा बातें नहीं करने वाला रिगार्डिंग किसी भी टॉपिक के बारे में, किसी नए बैच के बारे में। Will focus on the content only. So अगर आप ध्यान से देखें, सो माइक्रो इकोनॉमिक्स का जो कंटेंट है as per the CUET summer dot A C dot in पे दिया हुआ है, दैट इज इंट्रोडक्शन चैप्टर आना है आपका, उसमें भी दो ही टॉपिक है, कंज्यूमर्स बिहेवियर एंड डिमांड। ये क्लास इलेवेंथ में माइक्रो इकोनॉमिक्स में आपने पढ़ा होगा, व्हाट इज कंज्यूमर बिहेवियर और उसकी डिमांड क्या होती है। Let us take an example. Suppose आज मेरा birthday and you are giving me a shirt, आप मुझे एक शर्ट गिफ्ट कर रहे हैं, तो अगर मैं एक टीचर हूं तो आप मुझे एक प्रोफेशनल शर्ट गिफ्ट करेंगे, राइट। बट अगर यही मैं रेडियो जॉकी होता, क्या होता, रेडियो जॉकी, तो आप मुझे शायद टैटू वाली शर्ट गिफ्ट करते, मतलब क्योंकि उस समय मेरे ऐसे यहाँ स्पाइक्स बने होते, यहाँ पर पियर्सिंग होती, यहाँ लिखा होता यो यो राजपाल। सो, कहने का पर्पस मेरा यहाँ पर यह है कि इन ये टॉपिक क्या कह रहा है, कह रहा है कंज्यूमर बिहेवियर इन डिमांड, इंसान कैसे बिहेव करता है और उसकी डिमांड कैसे होती है। तो ये जो यूनिट है आपको ये सिखाएगा कि इंसान का बिहेवियर क्या होता है, इंसान का बिहेवियर क्या होता है, और जैसा जिसका बिहेवियर वैसी उसकी demand. If I am a teacher तो मेरा बिहेवियर टीचर जैसा होगा, रेडियो जॉकी वाले का रेडियो जॉकी जैसा होगा। तो जैसा जिसका बिहेवियर है वैसे उसकी डिमांड है। तो इस यूनिट के अंदर हम पहला चैप्टर जो पढ़ेंगे दैट इज यूटिलिटी। इंसान के बिहेवियर के बारे में, यूटिलिटी के बारे में जानेंगे कि उसको क्या चीज की जरूरत होती है। जब हम उसका बिहेवियर सीख जाएंगे then will study about demand, हम उसकी डिमांड के बारे में जानेंगे, और लास्ट उसकी फ्लेक्सिबिलिटी को जानेंगे। सो क्लास वन में मैं यूटिलिटी कंप्लीट कराऊंगा, क्लास टू में डिमांड, क्लास थ्री में ईडी और क्लास फोर में इंट्रोडक्शन। तो इस वीक के अंदर मोस्ट प्रोबेबली आपकी माइक्रो इकोनॉमिक्स CUET कंप्लीट हो जाएगा। सो मैं पूरे चैप्टर्स की एक रिवीजन प्लस उसके ऊपर कुछ कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज आपको प्रैक्टिस कराऊंगा। Is it clear everyone? Okay, so शुरू करते हैं। श्री गणेशा नमा करते हैं। प्रभु मेरे बच्चे जो मेहनत कर रहे हैं, इतनी संघर्ष कर रहे हैं, उनके ऊपर कृपा करें। सो स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम है utility. Okay, so what is the meaning of utility? Utility क्या होती है? देखो बेटा, utility is the power of the commodity that satisfy human wants. Let us take an example. मेरे सामने ये एक बॉटल पड़ी है पानी की, राइट? ये एक पानी की क्या पड़ी है, बॉटल। अब मैं इस पानी को पी रहा हूं, आ, मजा आ गया। अब इस पानी को पीने पे जो मुझे पावर मिली, जो मेरी वांट को क्या कर रही है, सेटिस्फाई, that satisfaction को बेटा क्या बोला गया है, utility. What is utility? It is the power of the commodity. किसी भी चीज की ऐसी कोई पावर जो हमारी ह्यूमन वांट्स को क्या करती है, सेटिस्फाई, उस सेटिस्फैक्शन को बेटा क्या बोला गया, यूटिलिटी। सो हम कह सकते हैं it is the power of the कमोडिटी, किसी भी कमोडिटी की एक ऐसी power that satisfy human wants, जो क्या सेटिस्फाई करती है? ह्यूमन वांट्स, उसी को हम बेटा क्या बोलते हैं? यूटिलिटी। फॉर एग्जाम्पल, आपकी मम्मा ने आपको राजमा राइस दिए, कहा बेटा ये खा लो, मम्मी पूछते हैं कैसे बने, आप कहते हो अच्छे बने। जबकि आप कोई भी चीज अगर आप खाते हो तो आपको उसको यूटिल्स में एक्सप्रेस करना होता है। तो आप ये कह सकते हो मम्मा मेरे को आपके राजमा चावल खा के हंड्रेड यूटिल्स मजा आया। सो आपको ये क्लियर हो जाएगा कि जो यूटिलिटी है इसको किस में मेजर करते हैं बेटा? यूटिल्स में। So consumer behaviour and demand की अगर मैं बात करूं, कंज्यूमर बिहेवियर एंड डिमांड की अगर मैं बात करूं तो इसमें सबसे पहला चैप्टर का नाम क्या है? यूटिलिटी। हम इसमें चैप्टर के अंदर कंज्यूमर का बिहेवियर सीखेंगे कि कंज्यूमर कैसे बिहेव करता है। आपको ये बताया जाएगा कि आप ऐसा क्यों करते हो कि जब अपने पैसों से रात को आइसक्रीम खाते हो तो एक खाते हो, बट जब शादी में खाते हो तो तीन तीन खाते हो, जब फ्री की मिलती है तो ज्यादा क्यों खाते हो, और जब अपने पैसे लगते हैं तो कम क्यों खाते हो। So that is all about consumer behaviour, क्योंकि इंसान का बिहेवियर जब आप जानोगे तभी आप उसके लिए क्या कर सकते हो, कमोडिटी की डिमांड कर सकते हो। तो what is utility? It is the power of the commodity. ये क्या है? पावर है कमोडिटी की जो हमारी वांट्स को क्या करती है, satisfy. Is it clear everyone? So जो भी चीजें आप कुछ खा रहे हो मार्केट में, घर में बैठ के खाते ही आपको जो भी सेटिस्फैक्शन आ रही है, that satisfaction को किसमें राजे इफेक्ट किया बताया गया है? यूटिलिटी में। तो what is utility? It is the power of the commodity. एक ऐसी कमोडिटी की पावर जो आपके इंटरनली पेट में जाती है, आपको क्या कर रही है, मम्मा मैया सेटिस्फाई कर रही है, उस सेटिस्फैक्शन को बेटा क्या बोलते हैं? यूटिलिटी। एंड यूटिलिटी को बेटा किस पे मेजर करते हैं, इस बात को भूलना नहीं, यूटिलिटी को हम किस में मेजर करते हैं? यूटिल्स में मेजर करते हैं। किस में मेजर करते हैं? यूटिल्स में। आगे बढ़ते हैं। What is total utility? बेटा मैंने सुबह कोई कमोडिटी खाई, उस पे मजा आया, फिर दिन में कुछ खाया उस पे मजा आया, शाम को कुछ खाया उस पे मजा आया। अगर मैं सारी कमोडिटी की सेटिस्फैक्शन को जोड़ दूं, क्या कर दूं, जोड़ दूं, उसे क्या बोलते हैं? Total utility. Total utility का मतलब आप समझ लीजिए कि एक तरीके से क्या हो गई, टोटल सेटिस्फैक्शन। आप जब भी कोई मार्केट में कमोडिटी खाएंगे तो you will get total satisfaction. जो पहली बाइट, दूसरी बाइट, तीसरी बाइट, चौथी बाइट, सबका सेटिस्फैक्शन जोड़ते चलो, ठीक है। टोटल सेटिस्फैक्शन जो कि कहां से आई, ऑब्टेन्ड फ्रॉम, क्या बोला मैंने, obtained from consumption of all units. सारी यूनिट्स को खाने पे जो भी टोटल मजा आया, मतलब आप फॉर्मूला याद कर सकते हैं, T U is equals to utility one, utility two, utility three, इसको कहां तक ले गए, एन एट टर्म तक। इन सबको अगर आप जोड़ दोगे तो उसे क्या बोलते हैं, total utility. Is it clear everyone? So मार्केट में बच्चे बहुत सारा कुछ सामान खाते हैं, आप पहले मोमोज खा लेते हो, कभी पेप्सी खा लेते हो, सबकी सेटिस्फेक्शन को अगर आप जोड़ते चलोगे तो then you will get total utility. And what is the formula of total utility? Utility 1 2 3 4 इस तरीके से रहता है, ठीक है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, let us take an example. मेरा एक फ्रेंड है मुत्तू स्वामी, मेरे घर आया, कह रहा आइयो जतिन सर। मैंने कहा हाँ जी। कह रहा हमको, हमको आपसे मिलना है। मैंने कहा आओ मेरे घर आओ। तो आए तो मैंने उन्हें कहा चलो मैं आपको कुछ खिलाता हूँ। तो वो मुत्तू स्वामी, मैंने बोला भैया आप क्या खाएंगे? कहता हमको इडली खाना है। हमको क्या खाना है? इडली। तो मैंने जब उन्हें पहली इडली खिलाई तो मैंने पूछा, मैंने कहा आइयो मुत्तु तुमको कितना मजा आया? कहता हमको 10 यूटिल मजा आया। मैंने कहा वेरी गुड, ठीक है। तो मैंने जब पहली इडली खिलाई तो मुत्तु स्वामी को कितना मजा आया? 10 यूटिल्स, ठीक है। जब मैंने सेकंड इडली खिलाई तो मैंने पूछा मुत्तु स्वामी तुमको कितना मजा आया? कहता 6 यूटिल। मैंने कहा आइयो मुत्तु एक बात बताओ, हमने तुमको पहली इडली खिलाई तुमको 10 का मजा आया, हमने तुमको दूसरी इडली खिलाई तुमको 6 का मजा आया, ये मजा क्यों कम आया? कहता आइयो कंज्यूमर बिहेवियर। एक इंसान अगर कोई भी चीज बार बार खाता है तो मजा क्या हो जाता है? कम हो जाता है। अंदर से आवाज आई होगी, मजा क्या हो जाता है? कम। सो हम क्या करते हैं, जब हम एक एक यूनिट की एडिशनल सेटिस्फैक्शन को चेक करते हैं कि जब पहली इडली खाई तो we get 10 util satisfaction, जब सेकंड इडली खाई तो we get 6 util satisfaction. तो जो एक एक यूनिट का मजा होता है उसे क्या बोला गया है? Marginal utility. जब मैंने उसे बोला, मैंने कहा हर बार तो आपको मजा कम आ ही रहा है तो और क्यों खानी इडली, रहने ही दो, मत ही खाओ। कह रहा नहीं नहीं खाएगा अपना तो खाएगा क्योंकि फ्री का है। तो हमने अगली यूटिलिटी खाई तो उसको 2 यूटिल्स का मजा आया। So this is marginal utility. एक एक यूनिट के एडिशनल मजे को बेटा मार्जिनल यूटिलिटी बोलते हैं। मार्जिनल मतलब क्या होता है एक बार समझ लो। द वर्ड मार्जिनल मतलब क्या होता है? एडिशनल। द वर्ड मार्जिनल मतलब क्या है बेटा? एडिशनल। सो मार्जिनल यूटिलिटी को जब जब आप जोड़ोगे देन यू विल गेट क्या, आपको क्या मिलेगी उस समय पे, इस बात को याद रखना, आपको क्या मिलेगी? Total utility. सो पहली इडली पे टोटल मजा कितना था बेटा? 10। दोनों इडली का टोटल मजा कितना था? 16। तीनों यूनिट का टोटल इडली का मजा कितना था? 18। सो एक एक इडली को जोड़ दो तो क्या आ गई बेटा? Total utility. और हर इंडिविजुअल इडली का जो मजा है, अरे बेबी खाने मत चले जाना इडली, हर एक यूनिट का जो इंडिविजुअल इडली का जो मजा है उसे क्या बोलते हैं? Marginal utility. Is it clear everyone? So what is utility? अभी तक हम क्या पढ़ चुके हैं? यूटिलिटी क्या है? It is the power of the commodity that satisfy human wants. ऐसी कोई भी चीज जिसको खाकर एक इंसान सेटिस्फाई होता है उसको हम क्या बोलते हैं? यूटिलिटी। सुबह से शाम तक जो भी आप कुछ खा रहे हो सबकी सेटिस्फैक्शन को जोड़ दो तो you will get total utility. और अगर हम एक एक कमोडिटी खाते जा रहे हैं और उसकी एडिशनल सेटिस्फैक्शन अपने दिमाग में साइकोलॉजिकल सोच रहे हैं कि कितना मजा आया, then it is a marginal utility. ठीक है, एक बार ध्यान से समझ लेते हैं कि मार्जिनल मतलब क्या है बेटा? एडिशनल। तो एक चपाती खाई you get 100 util satisfaction, second chapati भी यू गेट 60 सेटिस्फैक्शन। तो ये 100, 60, 20, एक एक चपाती के सामने जो एडिशनल मजा आ रहा है वो मार्जिनल यूटिलिटी है। और सब मार्जिनल्स को जोड़ दोगे तो you will get total utility.
Is it clear? जो मार्जिनल यूटिलिटी होती है इसका जो फॉर्मूला होता है वो ये होता है, marginal utility is equals to T U N term minus T U N minus one. Got it? और एक फॉर्मूला और भी होता है जो ग्रेजुएशन में यूज होता है, change in T U upon change in units, change in T U upon change in units. Is it clear everyone? So अभी तक हम ये पढ़ चुके हैं। अब इस पे जो टॉपिक आ जाता है वो ये आ जाता है relation between T U and M U, total utility और मार्जिनल यूटिलिटी का रिलेशन क्या है। तो आपको कभी भी इसके लिए टेबल या डायग्राम को रट्टाफिकेशन नहीं करना, आपको सिर्फ छोटा सा काम क्या करना, आई विल टेल यू। यहां पर लिखा यूनिट 1 2 3 4 5 कि एक हमने क्या लिया, एक एग्जाम्पल ले लिया। हमने क्या करा, यहां पर एक आइसक्रीम ले ली, टिंग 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 टिंग, कौन सी खाओगे? अच्छा वेनिला खाओगे, चलो। क्या कह रहे हो सर, थोड़ी सी स्ट्रॉबेरी डाल दो, लो जी थोड़ी स्ट्रॉबेरी डाल दी। क्या कह रहे हो सर, थोड़ी चेरी लगा दो, लो जी चेरी भी लगा दी। क्या कह रहे हो सर, इसके अंदर तो आइसक्रीम है नहीं, लो जी। क्या कह रहे हो सर, इसको कॉर्नेटो बना दे, लो जी इसके नीचे लास्ट में चॉकलेट डाल देते, लो जी आइसक्रीम तैयार। इसका जो रेट है वो भी बता देते हैं, 10 रुपए की आइसक्रीम है, इसका रेट का कोई अभी लेना देना नहीं है। सो एक कंज्यूमर है राम बाबू, जिसको क्या खानी है, आइसक्रीम खानी है। Ram Babu wants to <laughs> eat क्या, आइसक्रीम, ठीक है। अब पहली आइसक्रीम खाने के बाद राम बाबू से हमने पूछा, राम बाबू भैया आपको पहली आइसक्रीम खा के कितना मजा आई? तो 20 यूटिल मजा आई, ठीक है, राइट, पक्का। उसके बाद हमने पूछा राम बाबू अगली आइसक्रीम पे आपको कितना मजा आई? कहता हमको जो है 12 यूटिल मजा आई। हमने कहा ठीक है राम बाबू। फिर हमने पूछा राम बाबू आपको अगली आइसक्रीम पे कितना मजा आई? कहता हमको 5 मजा आई। हमने कहा ठीक है राम बाबू। फिर हमने पूछा अगली आइसक्रीम पे कितना मजा आया? कहता हमको कोई मजा नहीं आई। हम जबरदस्ती उसको ये आइसक्रीम बार बार खिला रहे हैं। फिर हमने एक और आइसक्रीम खिलाई तो कह रहा हमको माइनस दो मजा आई। सो ये एक हमने कंज्यूमर का बिहेवियर चेक करा कि एक कंज्यूमर अगर लगातार बार बार क्या खा रहा है, आइसक्रीम खा रहा है, तो उसको हर बार खाने पे मजा कितना आ रहा है, ठीक है। सो ये उसका मजा जो है इन टर्म्स ऑफ यूटिल्स कम होता जा रहा है, राइट, ठीक है। अब मार्जिनल यूटिलिटी को अगर जोड़ दो, भूलना नहीं, मार्जिनल यूटिलिटी को क्या कर दो, जोड़ दो, तो क्या आ जाती है, टोटल यूटिलिटी, है ना। सो 20 प्लस 12 32, 32 प्लस 5 37, 37 प्लस 0 37, और यहाँ क्या आ गया 35, राइट। ये आ गया आपका रिलेशन। रिलेशन समझते हो, व्हाट इज रिलेशनशिप? बताऊं क्या होता है? जब भी एक्स का इफेक्ट वाई पे आ जाए, किसी के एक के एक्शन से दूसरे पर रिएक्शन आ जाए, मतलब रिलेशन है, ठीक है ना। आप लोग स्कूल से पढ़े लिखे लोग हो, आपको पता है स्कूल में बच्चे इलेवन ट्वेल्थ में होते हैं, ठीक है, और जो बेस्ट फ्रेंड्स होते हैं, पूरी क्लास बाहर होती है, वो दोनों अंदर घूम रहे होते हैं। सो आपको समझ आ जाती है एक का एक्शन दूसरे पे क्या आता है, रिएक्शन होता है ऐसा।
तो जब भी एक का एक्शन दूसरे पर रिएक्शन लिया, मतलब देयर इज अ रिलेशनशिप। अगर एमयू से टीयू पे असर पड़ रहा है तो मतलब एमयू का कोई ना कोई रिलेशन है किससे, टीयू से। और आपको रिलेशनशिप पता कैसे चलते हैं? आपने कैसे पता लगाया था अपनी क्लास में किसी का क्या रिलेशन चल रहा है? आपने उनको ऑब्जर्व किया था कि बाकी सब लोग नॉर्मल बिहेव कर रहे हैं, ये कुछ एबनॉर्मल बिहेव कर रहे हैं। आपने ऑब्जर्व किया एंड यू फाइंड दैट कि कुछ तो गड़बड़ है। यस या no? Are you getting my point? ऐसे ही अगर आपको यहां का भी रिलेशनशिप जानना है तो that what you need to do is that is observation. आपको ऑब्जर्व करना है ढंग से, आपको सिर्फ एक बार ढंग से देखना है कि एमयू से टीयू पे और टीयू से एमयू पे क्या इफेक्ट आ रहा है। अगर आप यहां पर ध्यान से देखो, जैसे जैसे हम कमोडिटी खा रहे हैं और हमारा मार्जिनल यूटिलिटी पॉजिटिव है, मजा जो है वो पॉजिटिव आ रहा है, मजा जो है वो क्या आ रहा है, पॉजिटिव। तो आप देखोगे टोटल सेटिस्फैक्शन क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो रही है, ट्वेंटी, थर्टी टू, थर्टी सेवन। फिर आपने देखा जब एक कस्टमर बार बार चीज को खा रहा था तो उसको मजा आना बंद हो गया, मतलब चौथी आइसक्रीम खाने पे उसको मजा ही नहीं आ रहा, is not getting satisfaction. So इसने उसका जो एडिशन था थर्टी सेवन में, वो उसने क्या कर दिया, कांस्टेंट कर दिया। मतलब यहां पर टीयू अपने किस पे आ गया, मैक्सिमम एंड कांस्टेंट पे। और थर्ड, जब उसने बार बार कोई कमोडिटी खाई तो उसको जब, uh, excess of everything is bad, किसी भी चीज का अधिकतम हो जाना बुरा होता है, जहर होता है। भगवान श्री कृष्ण भी कहते हैं जहर क्या है, किसी भी चीज का अधिकतम हो जाना। यहाँ अधिकतम हो गया माइनस टू, मतलब एक्सेस में आइसक्रीम खा ली। So the total satisfaction starts falling. So यहां से रिलेशन क्या दिख रहा है अपने को, रिलेशन दिख रहा है TU increase as long as, TU तब तक बढ़ता रहता है जब तक एमयू क्या होता है, पॉजिटिव। जब टीयू अपने मैक्सिमम पे था तब एमयू कहां पर था, अपने जीरो पे। और जैसे ही टीयू क्या हुआ, फॉल, तो एमयू क्या हो गया, negative. This is the relation. इसको बनाते कैसे, इसको थोड़ा सा वो भी समझाता हूँ क्योंकि इस रिलेशनशिप पे क्वेश्चन आने के चांसेस हैं बहुत ज्यादा CUET के अंदर। सो इसको बनाते कैसे एक बार आपको बता भी देता हूँ मैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपने जितनी यूनिट्स खाई हैं, लाइक आपने खाई वन टू थ्री फोर फाइव, तो यहाँ लिख दिया यूनिट कंज्यूम्ड, राइट। यहाँ लिख दिया टी यू और क्या लिख दिया एम यू, यहाँ लिख दिया वाई एक्सिस और यहाँ एक्स एक्सिस, यहाँ पर लिख दिया दस, बीस, तीस, चालीस, पचास। सो फर्स्ट यूनिट पे टी यू कितना बचा आपका, ट्वेंटी। एक एक करके बनाते जाते हैं। फर्स्ट यूनिट पे ट्वेंटी, सेकंड पे टी यू कितना है बेटा आपका, थर्टी टू, देन थर्ड पे कितना है, थर्टी सेवन, फोर्थ पे भी कितना है थर्टी सेवन, एंड फिफ्थ पे कितना है थर्टी फाइव। ढिन चाक ढिन चाक ढिन चाक ढिन, ये आ गया टी यू। ये क्या आ गया आपका T U. Now next we what we make, हम यहाँ पर एम यू बना लेते हैं। फर्स्ट पे कितना है ट्वेंटी, सेकंड पे कितना है ट्वेल्व, थर्ड पे कितना है फाइव, फोर्थ पे कितना है zero, and last is minus two. So ये आपका एम यू बन गया, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप नोटिस करो तो यहाँ पर टी यू अपने मैक्सिमम पे है और एम यू अपने कहाँ पर है, जीरो पे। यहाँ पर क्वेश्चन ये आ सकता है what is saturation point. Saturation point किसे कहते हैं, ये याद रखना बेटा। सैचुरेशन मीन्स सैटिनिटी को कहा जाता है, जहां टी यू मैक्सिमम होता है और एम यू जीरो होता है, and consumer has no desire left, consumer की कोई डिजायर नहीं बचती। तो that is saturation point, satinity point. यहाँ टी यू मैक्सिमम होता है और एम यू जीरो होता है। यहाँ से CUET पे क्वेश्चन आने के चांसेस है। So this is a relationship between T U and क्या एम यू। ऑफलाइन में तो हम इसको बहुत अलग-अलग तरीके से याद भी करा देते हैं, बट होपफुली आपको रिवाइज अच्छे से हो गया होगा जहां तक मुझे लगता है। सो, जब एम यू पॉजिटिव था, टी यू क्या होता है, इंक्रीज होता है, एम यू जीरो होता है तो टी यू मैक्सिमम होता है। और इसको रट्टा नहीं मारना, it's like आप एक नॉर्मल बिहेवियर ले लो, एक केस ऐसा ले लो जहां एम यू पॉजिटिव है, एक केस ऐसा ले लो जहां एम यू जीरो है, और एक केस ऐसा ले लो जहां एम यू क्या होगा, नेगेटिव, और इन सब का समेशन लोगे तो यू will get क्या, T. Is it clear everyone? Is it clear everyone? अगर आपको समझ आ गया तो कमेंट सेक्शन में लिख दो, मजा समझ आ गया, बढ़िया था, अपनी एक्सप्रेशंस डाल सकते हो कि what we are doing is going good, sir slow जा रहा है, फास्ट जा रहा है, सर इसको फास्ट फास्ट करा दो, इसको स्लो स्लो करा दो, जैसे आप बोलेंगे वैसे हम मैनेज कर लेंगे रिकॉर्डिंग्स के अंदर। तो आपके कमेंट्स हमारे लिए it's a feedback for us. हाँ जी, और कमेंट्स आपको हमारे सारे तलाश के टीचर्स के लिए देने हैं, मतलब आप उनको बताएं, एंड ये कमेंट्स ना हो, ये कॉम्प्लीमेंट्स होने चाहिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। We are trying hard for you कि आप लोग CUET में अच्छा करें। नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक आता है law of diminishing marginal utility. So अभी तक यूटिलिटी पढ़ चुके हैं, it is the power of the commodity जो वांट्स को क्या करती है, सेटिस्फाई। टी यू क्या होता है, टोटल मजा होता है। एम यू क्या होता है, मार्जिनल मजा होता है, एडिशनल मजा, ठीक है। उसके बाद हमने रिलेशन पढ़ा टी यू और एम यू का। अब हम एक ह्यूमन साइकोलॉजी के ऊपर एक टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। सर यूटिलिटी का मतलब क्या बताया मैंने आपको, सेटिस्फैक्शन, राइट। मार्जिनल का मतलब मैंने क्या बताया आपको, एडिशनल, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको डिमिनिशिंग का मतलब क्या होता है, डिमिनिशिंग का मतलब होता है फॉलिंग, राइट। और लॉ एक तरीके से क्या हो गया हमारे लिए, एक रूल हो गया।
मैं आपको एक ऐसा कानून बताने जा रहा हूं, ये ह्यूमन साइकोलॉजी में सबसे ज्यादा अडेप्टिव कानून है, मतलब लॉ है, साइकोलॉजिकली लॉ लोगों पे ये बहुत ज्यादा अप्लाई होता है। सो, अगर आप अगले चैप्टर में डिमांड पढ़ना चाहते हैं तो इसमें ये बहुत ज्यादा इस्तेमाल होगा। टॉपिक का नाम है law of diminishing marginal utility, इसको हम प्यार से लॉ ऑफ डीएमयू भी बोलते हैं। सो, ये लॉ कहता है अगर एक इंसान कोई भी चीज बार बार खाता है, बार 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 खाता है, तो उसका मजा क्या हो जाता है, कम। How many of you agree करते हैं इस बात से? कितने लोग अग्री करते हैं कि अगर हम कोई भी चीज बार बार खाएंगे तो मजा कम हो जाएगा? Everybody will agree. But पहले इस लॉ को समझ ले। लॉ क्या कहता है? According to this law if we consume more and more commodities तो हमारी additional satisfaction keeps on falling. हर बार कोई भी चीज खाने पे, मतलब अगर हम एक आइसक्रीम खाना शुरू करते हैं वन टू थ्री, तो first ice cream will gives us ten util मजा, सेकंड गिव्स अस थर्ड, और फिर जीरो भी आ सकता है। ये हर पर्सन टू पर्सन वेरी करता है, ये लॉ ये समझाता है। बट ये लॉ कई जगहों पे फेल हो जाता है। ऐसा जरूरी नहीं है कि कोई भी चीज आप बार बार खाओगे मजा कम हो जाएगा। There are some failures in this law. For example, if I give you one example on, आप जब भी स्कूल में सेकंड पीरियड में छुप छुप के लंच करते हैं, कभी आप ध्यान से देखना, तो जब लंच टाइम पे लंच करते हो तो पेट भरता है, बट जब आप सेकंड पीरियड में लंच करते हो तो पेट नहीं भरता, या जीरो पीरियड में ही खा लेते हो तो वैसे ही पेट नहीं भरता। रीजन क्या है? जब आप छुप छुप के लंच करते हो तो एक बाइट खाने के बाद वेट करते हो मैडम कब पलटेगी, तो there is a time gap. So if there is a time gap, अगर टाइम गैप है तो ये लॉ काम नहीं करेगा। कैसे? मैंने अभी पानी पिया था थोड़ी देर पहले, जब मैंने पानी पिया, अब मैंने टाइम गैप ले लिया बीस मिनट का, अब मैं पीऊंगा तो मुझे और ज्यादा मजा आया। बट अगर मैंने पहला सिप पिया था उसके इमीडिएट बाद में दूसरा सिप पीता तो मजा गिर जाता। So this law is applicable when there is an continuous consumption. CC का मतलब कुछ और मत समझना, CC means continuous consumption. I am not talking about what you are thinking, ठीक है। So what is continuous consumption? अगर आप इस लॉ को सही में इस्तेमाल करना चाहते हैं, इस पे विश्वास करना चाहते हैं, तो आपको समझना पड़ेगा कि जब ये लॉ लगाएं तो कंटिन्यूअस कंजम्पशन हो बेटा, ठीक है ना, टाइम गैप ना हो। जैसे आपको गोलगप्पे खाने बहुत पसंद है, गोलगप्पे का क्रैश कोर्स कर लो, रोज शाम को पांच से छह दो प्लेट खाना शुरू कर दो, सातवें दिन उसके मुंह पे रख के मारोगे। <laughs> इतना बोर हो जाता है बंदा खा खा के। When I was very young तो मेरे पापा मेरे लिए एवरी संडे पिस्ता लाते थे ढाई सौ ग्राम, सो मैं ढाई सौ ग्राम पिस्ता खाता था, तो एक ही दिन में एक घंटे में खत्म कर देता था, ठीक है। वो हर संडे ला रहे थे, ऐसे ग्यारह संडे हो चुके थे, वो लाते थे, मैं खत्म कर देता, because there is a time gap, her week का गैप आ जाता था। एक दिन वो तीन किलो ले आए, मैंने संडे खाया, मैंने मंडे खाया, ट्यूसडे से खाना ही बंद। तो कहने का मतलब this law is applicable only when there is an continuous consumption. अगर आप कैसे खा रहे हो, कॉन्टिन्यूसली खा रहे हो। Is it clear everyone? Second, जब आप कोई चीज खाएं तो it should be in a reasonable quality.
Reasonable quantity. For example, मैं एक बार ट्रेड फेयर में गया, वहां पर ना एक बंदा जो है बटर स्कॉच वाला शेक पिला रहा था। तो उसने क्या करा, मुझे पूरा गिलास शेक नहीं पिलाया, उसने जरा सा, जैसे वो मंदिरों में नहीं मिलता अमृत, उतना सा दे के पिलाया, तो मुझे बहुत अच्छा लगा, मैंने बाय कर लिया। घर आके मैंने पूरा गिलास पीना शुरू किया, मैंने कहा छी। ऐसी कई लोग आप देखते होगे आपके यहाँ इंस्टीट्यूट्स के अंदर लोग ट्रायल क्लासें देते हैं, तो ट्रायल क्लास में वो पंद्रह मिनट बुला के आपको या आधा घंटा बुला के मैजिक कर देते हैं, ओ मैजिक मैजिक मैजिक। फिर आपको बाद में पता चलता है, एक जब आप उनकी पूरी डेढ़ घंटे की क्लास में बैठते हो आपको पता चलता है ओहो ये तो धप्पा हो गया, ये तो बंदा डेप्थ में पढ़ा ही नहीं रहा, ये तो CUET के लिए हमें बर्बाद कर डालेगा। सो, कई चीजें, मतलब it's like like, मेरा ये कहना है कि हर चीज का जो मजा है, ये लॉ कहां फेल हो जाता है रीजनेबल क्वांटिटी पे। अगर आप रीजनेबल क्वांटिटी लोगे, बार बार सही से पीते रहोगे तो ही मजा कम होगा, ठीक है। बट अगर आप जैसे एक छोटा सा एक सिप पिया, उसके बाद आप दूसरा पानी सपोज आप चम्मच से पी रहे हो, सिप सिप करके, तो आपको हर चम्मच में मजा ज्यादा आएगा। Then this law will be will not be applicable. Is it clear? ठीक है, तो ये अजम्पशंस बताने इसलिए जरूरी है क्योंकि CUET का कुछ पता तो है नहीं, डेप्थ में से कुछ भी निकाल के दे देगा भाई कि बताओ जी लॉ कहाँ फेल हो जाता है। अब आप पढ़ के गए हो सिर्फ लॉ ऑफ डीएमयू हो ही नहीं पाएगा फिर। तो मेक श्योर that कि these assumptions will be very helpful for you, आपके लिए बहुत हेल्पफुल होनी चाहिए। सो, ये लॉ ऑफ डीएमयू जो है वो फेल कहाँ हो जाता है, जब आप रीजनेबल क्वांटिटी नहीं लेते हो। थर्ड पॉइंट आ जाता है, क्वालिटी चेंज ना हो। मतलब आप अगर कोई चीज खा रहे हो तो सपोज आप थोड़ी देर पहले कोई आइसक्रीम खा रहे हो, फिर उसकी क्वालिटी अगर इंप्रूव कर दोगे तो ऑब्वियसली नेक्स्ट आइसक्रीम पे आपको ज्यादा मजा आएगा। और चौथा अजम्पशन कहता है कस्टमर क्या होना चाहिए, रैशनल होना चाहिए। रैशनल कस्टमर क्या होता है, जो सेंसिबल कस्टमर हो, जो कम से कम पैसा खर्च करे और ज्यादा से ज्यादा सेटिस्फैक्शन लाए, that is called as rational customer. तो what is law of DMU? According to this law, अगर आप कोई भी चीज बार बार खाएंगे कंटिन्यूसली तो आपका मजा हमेशा क्या होगा, कम। ठीक है, और इसके ऊपर कुछ एक्सेप्शंस, इसकी कुछ अजम्पशंस है जो आपको पता होनी चाहिए, फॉर आप चाहें तो बुक्स में और भी रीड कर सकते हैं। ठीक है, तो अजम्पशंस हमने चारों डिस्कस कर लिए। नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं, that is, हाँ, जो यूटिलिटी होती है इसको एक्सप्रेस करने के दो तरीके होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैंने अभी पानी पिया, मैंने कहा मुझे टेन यूटिल्स मजा आया, मैंने ट्वेंटी यूटिल्स मजा किया, ये एग्जाम्पल है। और अगर मैं बोलूं कि मैं एक दिन उत्तराखंड गया था, वहां मैंने पानी पिया, वहां का जो पानी था ना, दिल्ली वाला पानी वैसा पानी नहीं है। So if I talk about the comparisons, जब मैं कंपेयर करूं एक को दूसरे से, then I am talking about ordinal approach. और अगर मैं किसी चीज को खाकर ये बोल दूं कि मुझे टेन यूटिल्स मजा आया, मुझे ट्वेंटी यूटिल्स मजा आया। तो जब मैं कोई चीज न्यूमेरिकली एक्सप्रेस करूंगा then it is a cardinal approach. कौन सी अप्रोच होगी ये? कार्डिनल। और जब मैं कोई चीज बोलूं रैंक वन, रैंक टू, रैंक थ्री, तो ये कौन सी अप्रोच होगी? Ordinal approach. I will give you one more example for that. आप डांस इंडिया डांस देखो, दो जज बैठे होते हैं, दोनों जज एक ही परफॉर्मेंस देखते हैं, बट मजे को अलग अलग तरीके से बताते हैं। जो रेमो भैया होते हैं वो जान ताली बजा के शानदार हंड्रेड परसेंट मजा आया, हंड्रेड परसेंट बोलते हैं, मतलब न्यूमेरिकली बताते हैं। और वहीं साथ में गीता माँ बैठी होती है। अगर हम देखें तो ये आज की सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस थी। तो what she is doing, she is doing comparison कि रैंक वन ये, रैंक टू ये। So satisfaction can be express in two ways. आप मजे को दो तरीके से एक्सप्रेस कर सकते हो, एक कार्डिनली और एक ऑर्डिनली। आपको ये याद रखना है जो कार्डिनल अप्रोच है वो एल्फ्रेड मार्शल ने दी थी। याद रखना CUET के अंदर आ जाएगा। किसने दी थी बेटा? एल्फ्रेड मार्शल ने। और जो ऑर्डिनल अप्रोच थी ये मैंने दी थी, जे आर हिक्स, सॉरी मैंने नहीं दी थी, मेरे नाम से सिंक होता है ये जे आर से थोड़ा, बस और कुछ भी नहीं है। तो J R Hicks. So C U E T summer dot com पे ऑर्डिनल अप्रोच नहीं दी हुई, हमें सिर्फ कौन सी अप्रोच करनी है? कार्डिनल। मतलब हमें जो भी सेटिस्फैक्शन या यूटिलिटी पढ़नी है वो इस टेन यूटिल्स ट्वेंटी यूटिल्स मतलब न्यूमेरिकली पढ़नी है, और कोई तरीके से पढ़ने की जरूरत नहीं है। So what is utility? It is the power of the commodity that satisfy human wants. T U मतलब टोटल मजा, एम यू मतलब मार्जिनल मजा, ठीक है। टी यू एम यू का रिलेशन पढ़ लिया, फिर क्या पढ़ा? लॉ ऑफ डी एम यू। फिर यूटिलिटी को बताया दो तरीके से, कार्डिनल और ऑर्डिनल। अब इसका लास्ट टॉपिक जिसपे CUET हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन डालेगा ही डालेगा, मुझे ऐसा लगता है, that is consumers equilibrium. Who is consumer? Consumer कौन होता है? ये कंज्यूमर है, ठीक है। इक्वी मतलब क्या होता है? इक्वल। इक्वी मतलब क्या है? Equal. Brium is best position. अगर एक कंज्यूमर किसी कमोडिटी को खा रहा है तो वो खाते खाते कब इक्वल होगा, अपनी सबसे बेहतरीन जगह पे कब आएगा? जब एक कंज्यूमर कोई भी चीज खाता है तो सबसे बेहतरीन जगह कौन सी होती है? जहां पर कुछ भी खाते वक्त उसे क्या मिले? Maximum satisfaction. What is consumers equilibrium? बेटा it is a situation, it is a situation where a consumer gets maximum satisfaction. जहां पर एक कस्टमर को सबसे ज्यादा मैक्सिमम मजा आता है उस जगह को कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम बोलते हैं। सो, हमें आज ये पता लगाना है इसी प्लेटफॉर्म पे यूट्यूब के अंदर कि अगर एक कस्टमर एक गुड खाता है तो उसे मैक्सिमम मजा कहां आता है, और जब वो दो गुड खाता है तो उसे मैक्सिमम मजा कहां आता है। ये दो अप्रोचेज हमें पढ़नी है, इनकी दो कंडीशंस हमें याद करनी है जिस पे CUET पक्का क्वेश्चन डालने के चांसेस। स्कूलों में भी बहुत हॉट फेवरेट टॉपिक रहा है और CUET में भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा ये। So what is consumers equilibrium, इतना तो समझ आ गया होगा, डेफिनेशन याद करने की जरूरत नहीं है, बस पता होना चाहिए it is a situation where consumer gets क्या, मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन। अगर एक कस्टमर एक गुड खा रहा है तो उसे मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन कहां आएगी, ये हमें पता लगाना।
तो देखो बेटा, मैं आपको शॉर्ट में समझा देता हूँ। वैसे तो हम ऑफलाइन के अंदर इसको बहुत डिटेल में याद कराते हैं बच्चों को, छह नंबर का आंसर करते हैं। मैं आपको शॉर्ट में बताता हूँ, हर एक कस्टमर जब भी मार्केट में कुछ भी खरीदने जाता है तो वो दो बातों पे डिपेंडेंट होता है, मजे पे, मजा पे और पैसा पे। मजा क्या है? एक तरीके से मार्जिनल यूटिलिटी, और दूसरा क्या है? प्राइस। आप कुछ भी मार्केट में खरीदने जाते हो, दो बातों पे डिपेंडेंट हो, मजे पे और पैसे पे। अगर आपको मजा ज्यादा आ रहा है और पैसे क्या लग रहे हैं कम, तो आप उस चीज को हमेशा खरीदते हो, यस या नो। अगर एमयू ज्यादा है, मजा ज्यादा आ रहा है और पैसे क्या लग रहे हैं कम, आप हमेशा उसको खरीदोगे। जैसे आप बेकरी शॉप पे गए, आपने देखा यार एक तो ट्रफल पेस्ट्री पड़ी है, आपने पेस्ट्री देख के देखा बहुत टेम्पटिंग लग रही थी, आपने देखा ये तो बीस रुपए की है, आपने कहा चल खरीद ले। बट अगर इसी पेस्ट्री के आगे लिखा होता तीन हजार रुपए, तो आप कहते हैं नहीं खरीद रहे। तो जब तक कस्टमर को मजा ज्यादा आ रहा है, पैसे क्या लग रहे हैं कम, वो तब तक उसको खरीदता रहेगा। कब तक खाता रहेगा? कब तक? जब तक उसका मजा किसके इक्वल ना हो जाए, पैसे के। एमयू किसके इक्वल ना हो जाए, प्राइस के। जहां भी एमयू प्राइस के इक्वल हो जाता है, वहीं कस्टमर क्या हो जाता है, maximum satisfied. Where MU in terms of money जब किसके इक्वल होगा, प्राइस के, वहीं पर क्या आती है, कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम। ठीक है, क्योंकि कस्टमर जो है जब मजा कम आ रहा है और पैसे क्या लग रहे हैं ज्यादा, तो भी उसको नहीं खरीदता, और यहां पर भी नहीं खरीदता। यहां पर खरीदता रहेगा तब तक जब तक मजा पैसे के क्या ना हो जाए, equal. I will give you one more example. अभी आप हल्दीराम पे आलू पूड़ी खाने जाओ, एक प्लेट आलू पूड़ी डेढ़ सौ रुपए की आप खरीदोगे, उसमें चार पूड़ी आएगी। आप एक प्लेट खाने के बाद कहोगे पेट भर गया और नहीं खानी, ठीक है। पर जैसे ही आप अभी आप बाहर लंगर हो रहा हो, भंडारा हो रहा हो और वहां पर आलू पूड़ी बट रही हो, आपकी चार पूड़ी खाने के बाद आपका मन करता है चलो एक और ही खा लेता हूं, तो आप पांचवी पूड़ी भी खा लेते हो, छठी भी खा लेते हो, छह खाने के बाद आप कहते हो बस पेट भर गया। तो आपने लंगर में फ्री में ज्यादा क्यों खाया? इसलिए ज्यादा खाया कि जब आप लंगर में खा रहे थे तो वहां प्राइस क्या था, जीरो। तो आप जब प्राइस जीरो दे रहे थे तो आपको मजा भी कहां तक चाहिए था, जीरो तक। और जहां मजा जीरो होता है वहां टीयू मैक्सिमम होता है। तो फ्री में हम अपने मैक्सिमम तक खाते हैं। पर हल्दीराम में आपको क्या था, एक प्लेट खा ली, दो पूड़ी और खाने का मन था, बट एक प्लेट में तो चार पूड़ी होती है, तो आपको लगा डेढ़ सौ रुपये और दूंगा तो दो तो खा लूंगा, दो बच जाएंगी, पैसा वेस्ट होगा। आप बन गए रैशनल कस्टमर। क्या बन गए? रैशनल कस्टमर। तो आपने कहां तक खाया? जहां एमयू किसके इक्वल हो गया, प्राइस के। भला हो अल्फ्रेड मार्शल का जिसने ये अप्रोच बनाई, कंज्यूमर के बिहेवियर को समझा। ये आप लोगों को लगता होगा कि शायद मार्केट में जो सेल लगती है, सेल लगती है तो लोग भीड़ की तरह पहुंच जाते हैं वहां पर खरीदने के लिए। ये पीछे लोग इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं बैठ के, सारे कंज्यूमर्स के बिहेवियर को स्टडी किया जाता है कि कंज्यूमर कैसे बिहेव करता है, रिएक्ट करता है। जैसा वो बिहेव करता है वैसी उसकी थियरी बनाकर उसके हिसाब से प्रोडक्ट को लॉन्च करते हैं और डिमांड कराते हैं। Did you get my point? So you can imagine कि हमारे सब्जेक्ट की ताकत क्या है। मतलब सो, आप समझ पा रहे होगे कि ये सब्जेक्ट एक्चुअली लाइफ टाइम पढ़ने वाला सब्जेक्ट है। इसकी जितना आप इसको पढ़ते जाओगे, बार बार पढ़ते जाओगे, आपको हर एक अजम्पशन में कुछ गहरा नशा दिखता है कि इसमें कुछ है इस सब्जेक्ट में। मैं तो जब जब इसको पढ़ा रहा हूं तो मुझे लगता है मैं कुछ आज नया और भूल जाऊंगा इसके ऊपर। So it's a very beautiful topic, consumer behaviour. So आप अगर ध्यान से नोटिस करें तो यहां पर जब आप, अब इसका एग्जाम्पल और ले लो, आप रामलीला ग्राउंड में झूले झूलने चले जाओ, आज आपकी उम्र सोलह साल की है, ठीक है, सबसे सस्ता प्रोडक्ट कौन सा होगा वहां पर? ट्रेन वाला झूला, बीस रुपए का। आप बीस रुपए वाले झूले पे नहीं बैठोगे, जबकि सबसे सस्ता खरीद लो ना, नहीं खरीदते आप। आपको वो कोलंबस अट्रैक्ट करता है जहां लोग आवाजें कर रहे होते हैं, हू, तो वहां आपको क्या लग रहा है, मजा क्या आने वाला है ज्यादा, पैसे चाहे ज्यादा भी हो उसके, सौ रुपए की टिकट है जबकि उस झूले की, फिर भी आप बाय कर रहे हो। तो एवरी कंज्यूमर कुछ भी खरीदने जाता है तो दो बातों पे डिपेंडेंट होता है, मजे पे और पैसे पे। और जब मजा ज्यादा आ रहा है, पैसे क्या लग रहे हैं कम, तो वो कहता है आजा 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 खरीद रहे, तब तक खरीदता रहेगा जब तक मजे पैसे के क्या ना हो जाए इक्वल। जहां एक बार हो गया, कस्टमर कभी अपना पैसा खराब नहीं करता, तो वो ना इस कंडीशन पे खरीदेगा ना इस कंडीशन पे खरीदेगा। मैक्सिमम सेटिस्फाइड जो होगा वो एक ही कंडीशन पे होगा, जहां पर MU in terms of money, in terms of money किसके इक्वल होगा, प्राइस के। वहीं पर क्या आएगा, कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम। ये है सिंगल कमोडिटी की कंडीशन। इसको डिटेल में मैंने समझा दिया है, मतलब और भी डिटेल हम कर सकते थे, बट I think CUET के लिए अभी इतना ही बहुत है। ऐसे ही टू कमोडिटी की भी मैं अभी कंडीशन ही बता पाऊंगा, बिकॉज उसमें भी मेरे को एक डेढ़ घंटा चाहिए होता है डेप्थ में जाने के लिए, बिकॉज फीलिंग में लाना पड़ता है बच्चों को। इकोनॉमिक्स हर कोई पढ़ाता होगा, बट मेरा ऐसा मानना है कि पहले फील भी तो हो ना वो एनवायरनमेंट। जैसे हमारे यहाँ टू कमोडिटी जब हम पढ़ाते हैं बच्चों को, तो हम पहले उनको एक मेलोडी टॉफी खिलाते हैं, फिर एक हनी टस्क खिलाते हैं। तो अब टू कमोडिटी के टाइम पे जब एक बच्चा मेलोडी टॉफी खाएगा, उसका मुंह बिल्कुल चॉकलेटी हो जाएगा, और उसके बाद सोचो अब आप क्या खाओ, दूसरी कमोडिटी कौन सी, हनी टस्क, तो मुंह का टेस्ट गंदा हो गया। तो अगर दोनों कमोडिटी आप खा रहे हो और एक अच्छी एक बुरी है, तो क्या आप कभी इक्विलिब्रियम पे रहोगे? Answer is no. इसलिए टू कमोडिटी में इक्विलिब्रियम कहाँ आता है, जहां पर आप दोनों गुड्स खाओ और दोनों गुड्स का जो मजा है वो किसके इक्वल हो जाए, लास्ट यूनिट पे आके दोनों गुड्स का मजा क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। वहां पर कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम किसमें आता है, two commodity. But it will take one hour to understand पूरा एंटायर कंसेप्ट। बट अभी के लिए मैं आपको यही समझाता हूँ, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम वो जगह है जहां कस्टमर को क्या मिलती है, मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन, ठीक है। सो, अगर सिंगल कमोडिटी पे हम जाते हैं तो कस्टमर मैक्सिमम सेटिस्फाइड कहाँ होता है, जहां एमयू प्राइस के क्या हो जाए इक्वल, ये फर्स्ट कंडीशन है, ठीक है। ऐसी टू कमोडिटी की जो कंडीशन है, एक कस्टमर को मैक्सिमम मजा कहाँ आता है, आप ऐसे एग्जाम्पल ले लो, शादी में आप गए, आपने स्नैक्स खाए बहुत ज्यादा टेस्टी थे, आप डिनर पे गए, टेस्ट, डिनर का टेस्ट कम था, क्या आप वहां पर जब बाहर निकलोगे तो आप मैक्सिमम सेटिस्फाइड होगे? आंसर इज नो। आप यही कहोगे स्नैक्स तो अच्छे थे, डिनर गंदा था। इस जगह पे आप इक्विलिब्रियम पे नहीं हो। तो आप क्या करते हो जब ऐसा आपके साथ होता है, तो आप क्या करते हो, डिनर की प्लेट छोड़कर जो स्नैक्स आपको अच्छे लगे होते हैं, पाव भाजी आप दोबारा खाने जाते हो, हुआ होगा आपके साथ, कोई आइटम आपको स्टार्टिंग में पसंद आ जाती है तो एक बार डिनर के बाद आप दोबारा ट्राई करते हो, इसका मतलब आप अनइवन हो जाते हो, ऐसे एक पे मजा ज्यादा रह गया, एक पे कम रह गया। तो अल्फ्रेड मार्शल कहते हैं जब अनइवन सिचुएशन होगी तो कस्टमर को कभी मैक्सिमम मजा नहीं आएगा। तो क्या होता है, जब आप दोबारा पाव भाजी खाते हो एक बार और, तो थोड़ा मजा कम होने लगता है, क्योंकि लॉ ऑफ डीएमयू लग जाता है, डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी, और वो कम होते होते तो दोनों एक दूसरे के मजे के क्या आ जाते हैं, इक्वल। ये सब साइकोलॉजिकल बिहेवियर है, ये दिमाग में चल रहा होता है, आप ये बचपन से करते आ रहे हो, आपको कभी पता था? आज वीडियो देखने के बाद आपको लगा होगा कि यार ये तो बात सच है कि मैं कुछ भी खरीदता हूं तो दो बातों पे डिपेंडेंट हूं, मजे और पैसे पे। सो साइकोलॉजिकल है कि क्यों आज के टाइम पे शादी में लोग स्नैक्स ज्यादा खा रहे हैं, because they ईट, उन्होंने बहुत ज्यादा स्नैक्स जब खाए और उन्होंने डिनर खाया तो डिनर का कंपैरिजन हमेशा कम ही आया, तो अब उनको क्या होता है, स्नैक्स ही खा के आ जाओ। सो एवरी कंज्यूमर चाहे एक आइटम खाए, चाहे दस खाए, चाहे पचास खाए, इसको हम law of equi marginal utility भी कहते हैं। Law of equi marginal utility, इस लॉ के हिसाब से अगर आप कोई भी चीज बार बार खाओगे तो सारी कमोडिटीज भी जब आप खा रहे होगे तो सारी कमोडिटीज का मजा लास्ट में आके इक्वल आ जाना चाहिए। जहां भी अनइक्वल रहेगा, सोचो आपने सब कुछ खा लिया, सबका मजा इक्वल था और लास्ट में आप कुल्फी खाने गए और उसने कहा कुल्फी तो खत्म हो गई, तो आप अंदर से क्या कहोगे, हाँ ये कुल्फी मिल जाती ना तो और मजा आ जाता। कोई भी चीज अनइक्वल रह गई तो आप इक्वली सेटिस-, मैक्सिमम सेटिस्फाइड नहीं रहोगे। तो टू कमोडिटी में भी मैक्सिमम मजा कहां पर आता है, जहां पर MU of last rupee spent on each good क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। MU of X upon P X is equals to MU of Y upon P Y is equals to क्या होना चाहिए, एमयू ऑफ एम। वहीं पर क्या आता है, कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम बेटा। So can we start with the topic. हम फटाफट इसके ऊपर कुछ एमसीक्यू प्रैक्टिस कर लेते हैं। मैं सजेस्ट करूंगा आप इस पे और भी एमसीक्यूज करें, ठीक है। जो हम मॉक टेस्ट लगाएंगे एवरी संडे www.economicsclasses.in पे, उस पर जाकर आप मॉक टेस्ट सारे प्रैक्टिस करें। सो स्टार्ट करते हैं। It is a situation where consumer has allocated his resources from various uses in such a manner that he has no incentive to change his present pattern consumption. So एक जगह पे आके कस्टमर कहाँ शिफ्ट नहीं होना चाहता, जब वो कहाँ पहुंच जाता है, इक्विलिब्रियम पे। तो what is the right answer, consumers equilibrium. Second question, what which of the following is not true about the utility? So utility is a psychological concept, it is a true concept, ठीक है। It can be defined as the power of the commodity that satisfy human wants, बिल्कुल ठीक है, ये भी ठीक है। It is the same as usefulness of the commodity, utility is same as usefulness of the commodity, नहीं, this is wrong. So right answer क्या होगा सेकंड का, C. C is the right answer. Is it clear? Okay next, अब यहां पर आपको क्वेश्चन करना है कि आपको यहां पर the total utility derive from six slices of pineapple is thirty. So छह स्लाइस खाने पे जो टीयू आ रहा है वो थर्टी आ रहा है। Marginal utility from the seventh slice, seventh slice से जो आपको एमयू आया है वो क्या आया है, थ्री आया है। तो एमयू जो है, एमयू को ऐड करने से टीयू आता है तो ये थर्टी थ्री होगा आंसर। सेवन स्लाइस का आपको टीयू बताना था, then it is thirty three. So right answer is D. सही जवाब इसका क्या होगा, D. Is it clear?
MU क्या है, मार्जिनल यूटिलिटी क्या है? Marginal utility is the sum total of total utility. MU को ऐड करने से TU आता है, तो दैट इज डी। थोड़ा सा फास्ट फास्ट करते हैं जल्दी जल्दी। कार्डिनल यूटिलिटी किसने प्रपाउंड की थी? मैंने आज भी क्लास में बताया कि cardinal utility is propounded by professor Alfred Marshall. Next, point of satiety. Satiety किसे कहते हैं? सैचुरेशन पॉइंट को, जहां टीयू मैक्सिमम हो और एमयू जीरो हो, तो एमयू जीरो पे टिक करेंगे। Seventh question, if a consumer is not supported to pay price for a commodity, he attains equilibrium. अगर एक कस्टमर किसी कमोडिटी का प्राइस ही पे नहीं कर रहा तो उसे इक्विलिब्रियम कहाँ आएगा? देखो जी, इक्विलिब्रियम सिंगल कमोडिटी में कहाँ आता है? जहां एमयू ऑफ एक्स किसके इक्वल हो जाए, प्राइस ऑफ एक्स के। अब जब वो प्राइस ही नहीं दे रहा तो प्राइस जीरो हो गया, तो एमयू वहां पर क्या होना चाहिए? Zero. So if a commodity is free of cost, यहां पर इक्विलिब्रियम आना चाहिए। मुझे ऐसा लगता है it's a very important question. Okay, which law states when a consumer consume more and more unit of commodity, the utility derived from each successive unit keeps on falling? कोई भी चीज बार बार खाने से मजा कम होता है। The right answer is law of DMU, diminishing marginal utility. Okay, next. यहाँ पर, अ, अच्छा क्वेश्चन है, ये भी बहुत उम-, उम्मीद है कि आ सकता है। A consumer consumes only two goods and X and Y and is in equilibrium. पहले तो समझ लिया करो क्वेश्चन कहाँ से आ रहा है और किस चीज पे पूछ रहा है। इक्विलिब्रियम पे क्वेश्चन है, मतलब इक्विलिब्रियम के दो ही कंडीशंस है, बट आप बोल रहे हैं टू गुड्स, तो टू गुड्स में इक्विलिब्रियम कहाँ आता है बेटा? जहां M U of X upon P X, M U of Y upon P Y के इक्वल हो जाए और एम यू ऑफ एम आ जाए यहाँ पर, ठीक है। सो यहां पर अगर हम नोटिस करें, सो कह रहे हैं प्राइस ऑफ एक्स जो है वो ट्वेंटी है और प्राइस ऑफ वाई जो है वो कितना है, thirty. M U of good Y, जो M U of good Y है वो सिक्सटी दे रखा है। अब वो बोल रहा है यहां पर एम यू ऑफ एक्स कितना हो जिससे इक्विलिब्रियम आ जाए, ठीक है। सो अगर मैं यहां पर एम यू ऑफ एक्स की बात करूं तो यहां फोर्टी होना चाहिए। बोलो कितना होना चाहिए, फोर्टी। अगर एम यू ऑफ वाई हम फोर्टी कर देते हैं तो यहां पर क्या हो जाएगा, what will be the marginal utility of good X. तो अगर हम फोर्टी अपॉन ट्वेंटी कर देंगे और सिक्सटी अपॉन थर्टी कर देंगे तो ये भी टू हो जाएगा और ये भी टू हो जाएगा। यस या नो? सो राइट आंसर क्या होगा, that is A. What will be the marginal utility of good X, तो वो इक्विलिब्रियम पे रहने के लिए फोर्टी होनी चाहिए। Is it clear everyone? Done. Next question पे चलते हैं। When MU of X upon PX is greater than MU of Y upon PY, मतलब अगर आप दो गुड्स खा रहे हो MU of X upon PX, आपको इस पे ज्यादा मजा आ रहा है और MU of Y upon PY पे आपको मजा क्या आ रहा है, कम।
राइट। तो क्या होगा, मतलब आप मान के चलो कि एक चीज दाल मखनी है और एक करेला है, <laughs> तो अगर आप दो गुड्स खा रहे हो तो आपको मैक्सिमम मजा कहाँ पर आएगा, मतलब, अ, व्हेन, तो क्या होगा, मतलब कस्टमर क्या करेगा इस समय पे, what will the customer reaction, ये कंज्यूमर रिएक्शन पूछना चाह रहे हैं। तो कस्टमर ज्यादा एक्स खाएगा और वाई कम खाएगा। So answer would be consumer will shift some expenditure from Y to कहाँ, एक्स। कस्टमर एक्स पे पैसा ना खर्च करके किस पे खर्च करेगा, वाई पे। सो राइट आंसर इस क्या होगा, B. B would be the right answer, right. Next question पे चलते हैं। Statement 1 and statement 2 types question है, थोड़े से थोड़ा डिफरेंट टाइप के question. Marginal utility of money refers to utility of 1 rupee. ये मैंने जानबूझ के डाला था ये question. M U M generally varies, vary करता है कहाँ से, however from the sake of simplicity we assume to be conducted and constant. Actually इसके स्टेटमेंट, हाँ एक मिनट, अब आप बताओ मार्जिनल यूटिलिटी, जब मैं फर्स्ट कंडीशन बोलता हूं marginal utility in terms of money is equals to क्या, जल्दी बोलो, प्राइस। ये इस इन टर्म्स ऑफ मनी का मतलब क्या है? ये आज आपका होमवर्क है मेरी तरफ से। आज आपको, क्योंकि मैं आपको चाहता हूं कि कुछ कर्म तो बेटा आप भी करो। हम बोलते हैं इक्विलिब्रियम कहाँ आता है, जहां एमयू किसके इक्वल हो जाता है, प्राइस के। पर टेक्निकली ये लाइन ठीक नहीं है। एमयू को मेजर करते हैं यूटिल्स में, प्राइस को मेजर करते हैं रुपीस में। तो दो चीजों को आप कंपेयर तब तक नहीं कर सकते जब तक कॉमन मेजरिंग यूनिट सेम ना हो, राइट। सो या तो आपको एमयू को प्राइस बनाना होता है या प्राइस को एमयू बनाना होता है। तो इसके लिए हम अजम्पशन लेते हैं, उस अजम्पशन को बोला गया MU of money, marginal utility of money. हम अजम्पशन लेते हैं कि एक रुपया एक यूटिल के बराबर है, या एक रुपया दो यूटिल के बराबर है, या एक रुपया तीन यूटिल के बराबर है। सो ये जो अजम्पशन है इस पे आज आप स्टडी करो कि क्या है बेसिकली, क्योंकि कंडीशन ये कह देती है MU in terms of money is equal to price, वो ये बोल देती है MU of X upon MU of M is equals to price of X. तो बच्चा जो है वो ये समझ नहीं पाता ये एम यू एम क्या है, क्या ये यही एम यू एम है जो ऊपर MU in terms of money लिखा था? तो answer is no. MU in terms of money को हम ये कह सकते हैं एमयू ऑफ एक्स, मतलब यूटिल्स को अगर आप एमयू ऑफ एम से क्या कर दो, डिवाइड, तो उसको बोलते हैं। अगर आप यूटिल्स को अजम्पशन से डिवाइड कर दे तो then you get MU in terms of क्या, जल्दी बोलो, money. Did you get my point?
Did you get my point? Yes या नो? सो ये वाला तो टॉपिक है ना, एक बार कंडीशन तो सबको समझ आ गई जहां एमयू किसके इक्वल होगा प्राइस के। एक बार आप इसको रीड करो और फिर इलेवेंथ क्वेश्चन को एक बार घर पे सॉल्व करना, नहीं तो मैं नेक्स्ट दो तीन क्लास में मैं जरूर इसको करा दूंगा आपको, अपने सामने बैठ के करा दूंगा, don't you worry for that. But डाला मैंने आपके लिए था, इसका आंसर वैसे दोनों स्टेटमेंट सही है। Next, marginal utility as a measure of utility can be either positive, can be negative और can be zero. MU positive हो सकता है, सही बात है। एमयू नेगेटिव हो सकता है, सही बात है। कह रहा है पर कभी जीरो नहीं हो सकता। हो अल्लाह, एमयू जब जीरो होता है तब टीयू मैक्सिमम होता है, तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट तो क्या है, फॉल्स है। The assumption of constant marginal utility of money means the importance of money to the consumer is always same. So क्या कह रहा है ये कि the assumption of constant MU of money, हाँ ये बात सही है कि जब हम मार्जिनल यूटिलिटी के assumptions की बात करते हैं तो वहाँ मनी को कांस्टेंट रखा जाता है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल ट्रू है। सो, यहाँ पर जो आंसर होगा that is D, that is D. Next, once the point of saturation is attained, consumption of any additional unit of a commodity TU to be become MU remains negative or positive. So यहाँ पर वो क्या स्टेटमेंट दे रहा है, कह रहा है एक बार सैचुरेशन अचीव हो जाए, सैचुरेशन अचीव होने का मतलब जहां TU क्या हो बेटा मैक्सिमम और MU क्या हो zero. Consumption of any additional unit of commodity cause TU to become while total utility to become while marginal utility remains negative and positive. ये तो नहीं हो सकता, ये स्टेटमेंट ही फॉल्स है। एक बार आप अटेन कर चुके टीयू मैक्सिमम और एमयू जीरो, उसके बाद तो टीयू फॉल होना है आगे जाके और एमयू नेगेटिव होना है, पॉजिटिव नेगेटिव तो पॉसिबल ही नहीं है। Cardinal analysis of consumer equilibrium assumes that utility can be expressed in terms of well defined numbers. बिल्कुल सही है, ये ट्रू है। कार्डिनल क्योंकि न्यूमेरिकली एक्सप्रेस करता है, तो इसका आंसर जो होगा that is ये फॉल्स है और ये ट्रू है। Law of DMU is based on the few assumptions. Law of DMU किस किस assumptions पे बेस्ड है? कंज्यूमर इज रैशनल, बिल्कुल ठीक है, सो ये तो बिल्कुल ठीक बात है कि consumer is based on few assumption except किस पे नहीं है, ये तो होता है, रीजनेबल भी होता है, अभी बताया था आपको थोड़े पहले, ये भी होता है unchange. Utility can not be measured, ये फॉल्स स्टेटमेंट है। So this is the right answer, D, D is the right answer. Next, law of equimarginal states that MU derived from consumption of subsequent standard utility of goods without any time gap keep on decreasing. अगर आप कोई चीज कंटिन्यूसली खाओगे तो हमेशा आपकी बात बिल्कुल सच है कि आ, मज़ा कम होता जाता है। दिस स्टेटमेंट इज बिल्कुल एब्सोल्युटली ट्रू। और as per the law of equimarginal equilibrium कहाँ आता है, जहाँ पर M U of X upon P X is divided by M U of Y और साथ में एम यू ऑफ एम भी लिखा होना चाहिए। सो I think उसके हिसाब से ये फॉल्स होगा।
ठीक है। So that's all what we have. आपको होमवर्क समझा देता हूँ, what is your homework after watching this video. चाहे वो बच्चे मेरे से ऑफलाइन में पढ़े हों, चाहे मेरे से जो यूट्यूब पे कनेक्ट हुए, क्या करना है, कैसे करना है। If you have Sandeep Garg book, ठीक है, या आपके पास हमारे कोई नोट्स पड़े हैं, ठीक है, आपको एक बार पंद्रह मिनट के लिए सिर्फ एक टॉपिक बता रहा हूँ, लॉ ऑफ डीएमयू की अजम्पशंस पढ़नी है सारी, सिंगल कमोडिटी और टू कमोडिटी की एक बार कंडीशन लिख के देखनी है, और इसके बैक साइड में आपको न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन मिलेंगे, उसके पाँच क्वेश्चन इसके और पाँच क्वेश्चन इसके न्यूमेरिकल के प्रैक्टिस करने। मतलब आपको क्या दे रखा है, एम यू बीस दे रखा है, एम यू एक्स का बीस, वाई का पंद्रह दे रखा है और दोनों के प्राइस दे रखे हैं, पूछेंगे क्या इक्विलिब्रियम पे है। ऐसे ही कुछ एक दो टेबल दिखेंगी आपको, उस टेबल में एम यू ऑफ एक्स दे रखा होता है, उसको इन टर्म्स ऑफ मनी में कन्वर्ट करना होता है सिंगल कमोडिटी में, उसकी एक दो प्रैक्टिस कर दीजिए, आपका यूटिलिटी वाला चैप्टर पूरा कार्डिनल खत्म हो जाएगा। Is it clear? क्योंकि मेरे हिसाब से ज़्यादातर क्वेश्चन जो है चार से पांच क्वेश्चन जो आएंगे, या तो टी एम यू के रिलेशन पे एक एमसीक्यू, एक लॉ ऑफ डीएमयू से निकल सकता है, एक कंज्यूमर इक्विलिब्रियम सिंगल कमोडिटी, एक डबल कमोडिटी, यही क्वेश्चंस आ सकते हैं यूटिलिटी वाले पार्ट से। सो होपफुली आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा। आपके कमेंट में जितनी तारीफ हम सुनेंगे उतना हम मोटिवेट हो पाएंगे और काम कर पाएंगे। So thank you so much, God bless you all. भगवान करे आपका CUET अच्छा सा हो जाए। Thank you.